आपको सबको नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे भी करोना हो गया था और लगबग साथ आठ दिन मैं होम आईसोलेशन में रहा आप सबकी खुब दुआएं मिली, आपका खुब आशिरवाद मिला, आपकी सबकी शुब कामनाई आ रही थी उसके लिए आप सब का बहुत-बहुत शुक्रिया, तही दिल से शुक्रिया, मुझे लगबग दो दिन बुखार रहा उसके बाद मैं ठीक था लगातार, लेकिन जो कोविड के प्रोटोकॉल हैं, उसके हिसाब से मैं साथ-आठ दिन होम आईसोलेशन में रहा अब मैं वापस आप सब की सेवा में हाजिर हूँ, आप सब लोगों की शुबकावनों के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया लेकिन दिल्ली में जो करोना की रफ़तार बहुत ज़्यादा तेजी से बढ़ रही है, उसको लेके मैं हमेशा से चिंतित था हलांकि मैं होम आइसोलेशन में था, लेकिन फोन के उपर में लगातार अपने सभी ऑफिसर से, चीफ सेकरेटरी साब से, हेल्थ मिनिस्टर से, सबसे लगातार संपर्क में था, जो जो इंतिजाम किये जा रहे हैं और जिस तरह से करोना की स्पीड बढ़ रही है, उसके रफतार बहुत जादा तेज है, मैं देख रहा था कि कल वाला जो हेल्थ बुलिटन था, उसमें लगबग 20,000 के करीब केसे आए थे, और आज शाम को जो हेल्थ बुलिटन आएगा, उसमें लगबग 22,000 केसे पिछले 24 गंटे के 22,000 केसे आएंगे, तो डेली बहुत तेजी से केसे बढ़ रहे हैं, जिसको जो एक चिंता का विशय तो है, लेकिन जैसे मैंने पहले भी बोला था, घबराने की बात नहीं है, जब मैं बोल रहा हूं घबराने की बात नहीं है, तो मैं सारा डेटा एनलाइज करके बोल रहा हूं, पिछली जो वेव आई थी, अप्रेल है। साथ माई को भी पीस हजार केसे आहे थे ह। पिछली वेव में लेकिन सात माई को 349 मौतें हुई थी तीन सो इक तालिस मौतें है। लेकिन कल जब 20,000 केसे आ हैं तो 7 मौत हुई है एक भी नहीं होनी चाहिए लेकिन comparison में केवल 7 मौत हुई है साथ मई को जब 20,000 केसे आये थे तो लगबग 20,000 बेड्स दिल्ली में भरे हुए थे लेकिन कल जब 20,000 केसे आये हैं तो लगबग 1,500 बेड्स केवल दिल्ली में भरे हुए है तो उस तरह से इस वेव के दौरान death भी काफी कम हो रही है और लोगों को hospital जाने के भी काफी कम जरूरत पड़ रही है ये data मैंने आपको इसलिए नहीं बताया कि इसलिए अब हम mask पहनना बंद कर देंगे और गैर जिम्मेदार हो जाएंगे ये data मैंने आपको इसलिए बताया कि पैनिक करने की कोई जरूरत नहीं है घबराने की कोई जरूरत नहीं है डरने की कोई जरूरत नहीं है लेकिन जिम्मेदारी के साथ काम लेने की जरूरत है जो मैं बार बार बोल रहा हूँ कि mask पहनना सबसे जरूरी है mask पहनना सबसे जरूरी है कई लोग मेरसे प्रशन पूछ रहे हैं, लॉवटवण लगेगा, हम लॉवटवण नहीं लगाना चाहते हैं, अगध आप मास्क पैनोगे तो, मास्क पैन के घर से बहार निकลो, मास्क पैन के चारों तरफ गूमो, अगर झूपड़े तो घर से बाहर नहीं निकलो अभी थो और हम चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी ये वेव खतम हो और कोशिश हमारी है कि कम से कम रिस्ट्रिक्शन हम लोग लगाएं ताकि लोगों के रोजी रोटी चलती रहें लोगों के रोजगार चलते रहें LG साब और मैं दोनों मिलके पूरी सिचुएशन को लगातार हम लोग नजर रखे हुए हैं कल हमारी DDMA की दुबारा मीटिंग है उस मीटिंग में एक्सपर्ट्स के साथ फिर से हम रिव्यू करेंगे सिचुएशन को कि क्या और करने की जरूरत है नहीं है केंद्र सरकार से लगातार हम लोग संपर्क में हैं केंद्र सरकार से भी हमें पूरा सहयोग मिल रहा है तो सब लोग मिलके मैं LG साब हमारे सारे ऑफिसर्स केंद्र सरकार सब लोग मिलके सिचुएशन के उपर नजर रखे हुए हैं और सिचुएशन को कंट्रोल कियो हुए ह पहले भी हम सब दिल्ली वासियों ने मिलके करोना की इतनी बड़ी इतनी खतरनाक लहर थी जो अप्रेल वाली थी उसको हमने पार पालिया तो इस लहर को भी हम लोग पार पालेंगे चिंता करने की जरूरत नहीं है लेकिन जिम्मेदारी के साथ काम करने की जरूरत है और जिन जिन लोगों ने वैक्सिन नहीं लगवाया प्लीज जाके वैक्सिन जरूर लगवा लीजिए वैक्सिन लगाने से मतलब यह नहीं है कि करोना नहीं होगा लेकिन करोना अगर हुआ तो आपको कम माइल्ड करोना होगा आपकी जान को खत्रा नहीं होगा, आपको अस्पताल हो सकता, जाने की जरूर ना पड़े, नमस्क्राइब